हालो स्टुडेंट्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आप लोग के समख्च आज हम फिर रेन्बो जो आपका 12th क्लास के जो आपका बुक है और उससे हम आपको आज कहानी पढ़ाने जा रहे हैं और यह पहला कहानी है आपका दर्थ यह देखिए, दर्थ यह पिर्थवी के बारे में हैं आज हम आपको समझाएंगे कि दर्थ जो आपका पिर्थवी के बारे में जो लिखा गया है और इससे इंसान क्या कर सकता है यानि कि भगबान ने हमें एक चीज़ को छोड़ करके सब कुछ एक जैसा दिया है जैसा कि दो हाथ, दो पैर, आपका बाल, आख, नाख सरीर सब कुछ एक जैसा दिया है लेकिन वो एक चीज भिन है वो एक चीज आपका अलग है वो है हमारा क्या चीज़ है? वो है आपका सोच यानि सोचने का जो तरीका है वो बिलकुल अलग है यानि कोई भी इंसान मतलब जन्म से ही गरीब नहीं होता है और कोई भी इंसान जन्म से ही अमीर नहीं होता है सभी लोग जो भी इंसान आया है इस पिर्थवी परी सभी लोग गरीब पैदा लेता है अच्छा गरीब क्यों पैदा लेता है क्योंकि कोई ऐसा नहीं अमीर बेखती होगा जो पैदा लिया होगा और वो जीन्स और टीशट पहन करके आया होगा जो भी आया है जो भी जन्म लिया है और वो सभी लोग बीना कपड़ा के पैदा लिया है तो इसका मतलव जो बीना खपड़ा के पैदा लिया है तो सब आपी के देशा हुआ सब गरीबी पैदा लिया है तो उसी परकार से मतलव कि जो भी दुनिया में जो भी पैदा ले रहा है है लोग सब गरीब रहा है लेकिन वो अपने चाहे तो अपने मेहनत के दम पर आप भी कुछ कर सकते हैं वैसा की और यह कहानी आज हम आपको पढ़ाएंगे और इससे हम को सीख मिलेगा और कि किस रूप में आर इस कहानी में ये बताया गया है ये कहानी जो आपका पुर्ण रूप से वो पुर्ण रूप से कहानी जो लिखा गया है बुक में और उसका हम यहां पर short form करके मतलब summary के रूप में यहां पर हम वर्नन किये हैं लेकिन ध्यान से जब हम theme बोलेंगे theme of the story यानि इस कहानी का जो बिसय है ये क्या चीज है वो बिसय जदि आप बढ़ियां से सुनिएगा तो आपका सारा objective जो है और वो आपको याद रहेगा तो पहले आते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं दौर्थ किसके दौरा लिखा गया है तो दौर्थ जो है आपका लिखा गया है एची बेट्स के दौरा दौर्थ किसके दौरा लिखा गया है एची बेट्स के दौरा लिखा गया है आपका परिच्छा में जो author के नाम पूछत देंगे इसरी हम यहाँ पर ही एची बेट्स जो है कौन-कौन से किताब लिखा है वो सबन का हम जिक्र भी से शुरुप से नहीं कर रहे हैं तो पहले about poet कभी के बारे में हम जान लेते हैं एची बेट्स का जो जन्म हुआ था और वो हुआ था 1905 इस्वी में एची बेट्स का जन्म 1905 इस्वी इंगलैंड में हुआ था और इसका मिर्थव जो हुआ था 1924 इस्वी में हुआ था जौन्सन नाम का एक बेकती रहता है इंगुलैन के किसी एक छोटे से गाउं में निवास करता है जौन्सन याद रखेगा जौन्सन उसका पत्नी भी रहती है और उसके पास कुछ भूमी है कुछ जमीन है लगभक चार एकर भूमी परी जो है वो जॉंसन जो है खेती बारी करने का काम करता था उसके पास क्या क्या चीज था तो वही चार एकर भूमी था और उसके बाद में एक पलाव हल भी था बौनी ब्राउन मेर यानि एक घोडी भी थी और कुछ टूल्स था कुछ और भी आउजार था यंत्र था उसके पास और उसके पास सचार का भूमी था वो भी उसका अपना नहीं था वो किसी की हाँ लेंड जिसको हम करते हैं कि ठेका ठेका पर ले रखा था उसी पर रहता था उसी पर खेती बारी करता था और उस भूमी का उस जमीन का असली मालिक सैंडर्स था याद रखेगा पूछे तो जमीन का जो असली मालिक था, वो स्था सैंडर्श, उस पर जॉंसन खेती करता था, तो खेती करने में उसके पास क्या क्या चीज़ था, तो हम आपको बताएं कि जॉंसन के पास चारेकर की भूमी था, इसके अलाबा एक पलाव हल था, तू भील्ड कार्ट, ये को दो पहि गोड़ी चलता था, आप तो बैलोस नहीं जोता था, आप तो हमारे देश में तरेक्टर से देखें, गाओं गाओं में तरेक्टर हो गिया है, बहुत टेक्निकल चीज़ आ गया है, ये बहुत पुराना कहाने है, इन सबों के अलाबा जॉंसन के पास और कुछ था, जॉंस भी ठीक नहीं हुआ, तो आंतता जब एक डॉक्टर के पाह जाकर दिखाता है, तो डॉक्टर उसको सलाह देता है, कि आप इस से कुछ काम करवाईए, जदी जो इसको काम में रूची हो जाएगा, तो इसका जो मस्तिस्क, इसका जो दिमाग है, वो क्या हो सकता है, तो ठीक पास पहले से 10-12 मुर्गियां था, और इसलिए और वो बोला कि मुर्गी रखने के लिए आप इसको इंटरेस्ट जगाएगे, जदी जो इंटरेस्ट जग जाएगा, तो यह जो लड़का है, यह ठीक हो सकता है, यह हाप माइंड़ेड जो है, यह ठीक हो सकता है, वो ही मुर्गी को ले जा करके घर में, और उससे खेती बारी ना करवा करके मुर्गियों को पालने के लिए कहता है, बेन जी आस्कुल जाता है, आस्कुल से फिर पुरा वापस आता है, और मुर्गियों को देखरे करते करते वैसा है महीना, दो महीना, चार महीना होता है, उसको उस मुर्गियों को पालने में उसको इंटरेस्ट आ जाता है यान उसको रूची आ जाता है रूची जैसी आ जाता है और वही पास से दस दस से बीस मुर्गी वो और करने लगता है जो भी उसका अंडा होता है उसको बेचता नहीं है उसका क्या करता है चूजा बना करके फिर उसको मुर्गी और मुर्गा बना लेता था बेणजी, आवसी करतेकरते वो आशकुल जाता रहा और फिर वो सीधे आशकुल जाता था, सीधा अस्कुल से आ करके दूसरों लड़कों के जैसा बेंजी नहीं था और कि वो अपना टाइम को और किसी खेलने में भी ता था बेंजी जो था बहुत लगनसील मेहनती था उसको उस बिजनस में इंटरेस्ट हो गया था और जैसी आता था अस्कुल से आने के बाद वो काम करता था जब बेंजी 14 साल के हो गया याद रखेगा जब बेंजी 14 साल के हो गया था तो वो अस्कुल छोड़ दिया था याद रखेगा पूछेगा कि बेंजी कितना साल में अस्कुल छोड़ दिया था तो 14 वर्स के अवस्था में बेंजी जो है अस्कुल छोड़ दिय था उस समय उसके पास जो मुर्गियों की संख्या था और वो 40 से 50 मुर्गी हो गया था किसके पास बेंजी के पास याद रखना है बेंजी जब असकुल छोड़ा था तो उस समय उसके पास 40 से 50 मुर्गिया था उसी प्रकार से बेंजी जो था लगन सील होते गया मेहनत करते गया करते गया फिर वोही 40-50 मुर्गियों से और जे भी कुछ भी अंडा होता था यानि सप्ताह में यानि लगभग आउसतान यानि की लगभग डेड़ सो से दो सो अंडा अब होने लगा था पचास मुर्गी था तो एक सप्ताह में एभरेज आउसतान अंडा होता था डेड़ सो से दो सो अंडा होता था उसको क्या करता था जो आपको छोटा टाउन था उसका बजार था बगल में और उसको ले जा करके उस अंडा को क्या करता था बेच देता था उसका जो भी पैसा होता था तो उसका पिता जी जो जॉंसन थे और उसके नाम से बैंक में मतलब की खाता खुलबा दिये थे और उस इतना भी पैसा जमा होगा और वह सारा के सारा तुम्हारा प्रोपरटी हो जाएगा तुम्हारा होगा। उसे परकार से बेंजी मेहनत करते रहा उसका नाम से पैसा बैंक में जाता रहा और ऐसी करते-करते क्या हुआ कि उसके पास जिर्फ खाली खेती बारी करता था उसके पास ज्यादा अंध भी सवास था अंधिवी स्वास के मतलव क्या हुए? अंधिवी स्वास के मतलव भगवान के उपर और वो ज्यादा भरोसा करता था कुईसी भी फसल को लगाता था और उसको लगता था कि भगवान यह उपजा देगा आप सूच के देखे आप जदि मेहनत नहीं कीजेगा तो क्या आपको भगवान पास कर देगा? कभी नहीं करेगा आपको खुद से मेहनत करना पड़ेगा जदि जो आप कोई भी भगवान के पास जदि आप 5 रुपया, 10 रुपया परिच्छा के समय में जदि जो आप चड़ाते हैं तो वो 5, 10 रुपया, 100 रुपया से आपका घुस से आपका कभी परिच्छा पास नहीं कर सकते हैं आप जब तक आप मेहनत नहीं कीजेगा इस बर क्या काता है? आप मेहनत कीजे उसके लिए फल देने उपर वला देगा इस बर भी काता है कि उपर वला देगा इस लिए आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और जॉंसन के पास अंधे भी सवास्ता भरा हुआ जय सबसे जलते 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 डिली रास्ता काड़ दिया तो उसका जत्रा भंग हो गया उसका मतलब कि उजाता था नहीं पहले उसको कहते हैं अंधभी सवास अच्छा अंधभी सवास के मतलब और भी होता है कि जदि आपका घर में किसी प्रगार के कोई बाल पचा के जदि कुछ हो जाता है आपका आगल बगल में घूमने के लिए किसी पर आखे परिशानी हो जाता है तो कहते हैं कोई डायन कमाइन कर दिया होगा लेकिन बेंजी जो था महनती था लगन सील था वो उसको लोग सब हाप मैंडर समझता था वो बेंजी के जो आख था बहुत बड़ा बड़ा था गरे आईज था बिलकुल पैर हात था मोटा मोटा था बेंजी का आदम बिलकुल आजीब जैसा लगता था उसका मता होट जो था तेसे बिल्कूल लटका हुआ था कि इसका बेंजी का और वो देखने में बिचित्र परानी लगता था लेकिन उसका हर हमेशा चेहरे पर मुश्कूरा हट रखता था बेंजी के वो ऐसा था होप माइंड़ था लेकिन हर हमेशा जब उसका पैरेंट्स जब भी कभी कुछ के उसके साथ में और सवाल जबाब करता था, बेंजी सिर्फ खाले हान नए में जवाब दे करके सिर्फ मुस्कूरा देता था, बस इतना है, जब 11 साल के बेंजी हुआ, तो उसको पास्बुख दिया गया, तो उसके पास अच्छा पैसा हो गया था, पैसा से जब भोला ईसको पासबुक जब भिया गया तहो बोला तुम इस पैसे से तुम क्या करोगे तो भोला हम इससे लांड लेंगे जमीन लेंगे भूमि लेंगे लेंगे यह बेंजी बोला कि भूमी जांसन को लगता था कि यहाँ ँश्तक Byerc इसको पता नहीं चलेगा यह हम को पूछेगा लेकिन बेंजी पहले वीट मोर से जाकर करके बात कर लिया था कि हमको जमीन लेना है यतना एकर चार एकर भूमी को सबसे पहले बेंजी खरीदा था और जबकि जौंसन अपने जिंदगी में एक धूर भी नहीं खरीद पाया था किसी दूसरे सेंडर्स के और जो घुमी थाने उस पर वो निवास करता था उसी पर रहता था और वो भी और मतलब उसके लिए देता था खटखट के मतलब अनाज उसके बदले में अनाज देता था पैसा देता था उस जमिन के बदले में जबकि बेंजी जो है और धीरे धीरे जैसे उसका passbook में धेर सारा पैसा हो गया और वैसे वैसे जो है बेंजी और संपत्ति को बनाना शुरू कर दिया अभी तो इतना काम जब बेंजी के पास धीरे धीरे इसी मेहनत करते गया एक पॉल्टी फॉर्म बनाया दो पॉल्टी फॉर्म बनाया तीन पॉल्टी फॉर्म बनाया चार पॉल्टी फॉर्म बनाया ऐसे करके बहुत सारा पॉल्टी फॉर्म बनाया अब उसके पास 500 से 1000 मुर्गिया जब हो गया वो क्या करता था बेंजी की पहले अंडो को नहीं बेचा करता था उससे मुर्गी बना लेता था जो जो color के मुर्गिया जो जो नस्ल के जब रहती थी तो बेंजी उसको छाट छाट के मतलब अलग अलग नस्ल वाला मुर्गी को अलग अलग और घेरा में लेजा करके रखता था उसको business करने का तरीका जो है paper पड़ पड़ के और वो business करने का तरीका भी सीखता था और प्रफित नहीं होगा क्योंकि आपको पता है मुर्गियों में रानी खेत बीमारी हो जाएगा तो सारा मुर्गी टपटपा करके लटक जाएगी यानि समध्ज जाएगे मुर्गा रहचा मुर्गी उसको फिर पाचों 20 उर्पिया में नहीं लेगा लोग यानि 20-10 उर्पिया जतना भी है आपको दूर प्रदप होने लगा क्या जोड़न मुर्गी के द्हां मुर्गी की आप करोना वाइरस में कितना लोग आप मुर्गा मुर्गी को कने कने दफना दिया उसको कोई खाने के लिए गज़ता था नहीं मरण मुर्गा के कहाएगा ऐसी तो वूब पॉल्टी है और दूसरा में और लेकिन बेंजी जो था ने वो पॉल्टी मुर्गी का बीजनस नहीं करता था वो देहाती मुर्गी के बीजनस करता था फिर पांसो से हजार मुर्गिया जब हो गया उसके पास धेर सारा अंडा जब करता था यतना रीच हो गया एक तीन यतना रीच हो गया बेंजी अपने मेहनत से अपने मेहनत के दम परी मुर्गियों का भीनस करते हुए कि उस एरिया में जब कोई किसी को जमीन बेचना रहता था जब कोई किसी को घर बेचना रहता था जब कोई किसी को लोन लेना रहता थ घृँमकामाले उससे भी बेंजी और रीच हो गया था हड़ह गया उसको और तक तुम मेरा काम करीजान करा अपुम और इंहां mbuds जब 40 वर्स की अवस्था हुआ बेंजी को, जब 40 वर्स की अवस्था हुआ तो उसको अकेले काम करने में परिशानी होता था, उसको किसी नवकर की अवस्था था, और नवकर की अवस्था में उसके नाम सेंडर्स को जब बोला गया, और तो उसके लिए एक नवकर खोज करके लाए गया और वो नौकर में थी लेडी लड़की थी उसका नाम था फलोरेंस याद रखेगा उस लड़की के नाम था फलोरेंस फलोरेंस कैसन थी फलोरेंस का भी जो आग था बड़ा बड़ा था ग्रे कलर के था बिल्कुल मोटी थी दा बिल्कुल हाथ पायर यह सबसा मोटी मोटा मोटा था उसका हाथ पैर जो है अध बहुत मोटी थी देखने में बीचिदर जैसा लगती थी और वो ठोर लटकी थी उस जूप करके जब उसका घेरा में और वो बारती थी मतलब पोल्टी फॉम में तो बेंजी छूप करके उसको देखता था जब जूप करके वो बारती थी ने तो उसका सीना के पास वो निहारता था बेंजी यतना ही लंगट था यतना ही बदमास था और वो उसको निहारता था क वो जा करके पीछे से बेंजी जो था फलोरेंस को पकाड़ देता था अंधेले में ही और पकाड़ करके आर कोची कोची करता था ऐसे यह सिलसिला बहुत दिन तक चला यानि बेंजी को मुर्गियों के अलावा आप दूसरा इंट्रेस्ट लड़कियों से हो गया था यानि आएसा नहीं था बेंजी और एसे प्यार किया और फिर उसे साधी नहीं क्या उसको चोड़ दिया नहीं वो एनाउसमेंट कर दिया और कि हम उसी स साधी करेंगे लेकिन परेंट्स को उसका माता-प्टा को फलॉरेंस पसंद नहीं थी क्योंकि फलोरेंस जो थी ने वू ठोर लटगे थी, उसका मुँँ हमेशा और फुला ऑओ रहा रहता था बंद नहीं रहता था, जिसके कारांद से वो पसंद नहीं थी, लेकिन बेंजी को पसंद थी, बेंजी को आशने चाहिए था पतनी, जैसा नहीं था भुडू, और आश मिल रहा था जो जरोत होता मिल यह रहा था उसको सुंदर्ता कोई आप सब फैसला कर रहा था बेंजी जब एक दिन ले करके चल गया तो आपको यह भी परिछा पूछेगा कि आगे चल कर फ्लोरेंस जो है किसका पत्नी बनी थी तो बेंजी के याद रखेगा बेंजी के पत्नी फ्लोरेंस और वही फ्लोरेंस जो है जब पत्नी बन करके उसका घर में गई थी बेंजी के घर में तो उसका मा जो है उसको तो पहले सा पसंद नहीं करती तो उसको लाइक नहीं करती थी लेकिन जब बरतन को मासती थी मतलब बनाती थी तो जहां पर बनाती थी आप हलोरेंस वहीं पर खाती थी आपको पता ऐसा घर में जदे कोई पतोह तिक्वे जरूर बोलेगे और वैसा है उसका बन जी के मां भी है और वह यह डेलेशलाइब अड़ाय लड़ाई कर्ते मतल्ला मतल्विंशहले क्यों धरी ऑसे परना हुए मतल्य को खाती है और यह मैस्ति थी और तो वह ब्राणी से मैस्ति थी ठीकान। जिसके कारण से और वो बेंजी के मदर को माता को और यह पसंद नहीं था क्योंकि बेंजी के मादर जो थी वह सोडा से मैसा करते थी और इसलिए उसका बढ़ियां चिकनी थी वह जैसे क्यों सासने रहा है दम बिल्कुल पढ़ियान जैसा करती है मतलब चिकन रखा घार दुबार कपणियां से बाहर सोड़ तरके और वैसा फलोरेंस नहीं थी फलोरेंस हम बोले ने उतना दिमाग जो अच्छी तरह से काम नहीं करता था वह बिल्कुल दूसरे जैसा मतलब लड़की थी लेकिन बेंजी को जब यह डेली चीज एसवन जब स तुनता था कि मतलब हाँ सास पतों में लड़ाय धगड़ा हो रहा है तो बेंजी कुछन पसंद नहीं था इसको लगता था लड़ाय धगड़ा क्यों करती है इसते बेतर मतलब अलगे-अलगे बनाव खाओ और बेंजी एक दिन बोल दिया जोर से बोला और कि मतलब कि प्रस्त फुचेगा कि बेंजी ने अपने पैरेंट्स को कहां रहने के लिए बोला था की रहने के लिए बनाने तो यानि दोनों के बीच में बटवारा हो गया था यानि कि वो भी कुछ दिनों में क्या करने लगा फ्लोरेंस बेंजी अलगे-अलगे बनाता खाता था और उसका जो पैरेंट्स जिंदगी में अतना मेहनत नहीं करता था बोले आपको पहले कि अंधविश्वास में पढ़ा हुआ रहता था वो क्या करता था बैक डूर देने उसका पिछले दर्वाजा के वहर बैट लेता था रोड तरफ जाती थी खूब हासन देता था था कि मेरा बैट आ ऐसे है वैसे है उसको लेक्चर देने के लिए जाना जाता था करनी-धरनी कुछ नहीं था, जब कि बैंजी घर हमेशा मेहनत कर नहीं करता था। मेहनत करके ही अतना बड़ा आदमी हो गया था, बैंजी मुर्गियों का बिजनस करके। यह देखियार था है इसलिए था हम बोले कोई इंसान और अमीर पैदा नहीं लेता है सब गरीब पैदा लेता है लेकिन अपने मेहनत के दम परी क्या होता है और कि वो अमीर बन सकता है वो अपने मेहनत वो सबसे बड़ा चीह होता है मेहनत लेकिन जब कुछ दिनों के बाद जब उसका घर में अलगा-अलगी हो गया तो इससे मतलब कि जब बेंजी और जब आता था उसका घर से तो उसका मा उससे नहीं बोलती थी जब फलोरेंस आती जाती थी तो एक दूसरे को घूरा करता था सब एक दूसरे को और बिल्कुल द्वेस भाव से देखता था जाएंगे यतना बड़ा सहर में हम कहां पर रहेंगे तो बहुत जोर से डाट करके बेंजी बोला और यह आगे चल करके क्या किया अपना पैरेंट्स को भी घर से निकाल दिया उसके लिए बेंजी जब तक के बहुत सारा प्रोपर्टी बहुत सारा धन बना लिया था यतना सा यही था अभी मोडर्न जमाना के ही कहानी है बिल्कुल कि लड़का के लड़की पसंद आ गया ने तो उसके लिए मायबाब कुछ नहीं कर सकता है मायबाब तो खुद कहता है कि अपने से देख करके जा करके बियाह कर लो उसके उसको कोई मतलब नहीं और जदि वह अपने पसंद करके जदि उसका मायबाब लाएगा जिदि बाउजी जा करके पसंद करके ला देदे और जदि उल्लड़का क्यों पसंद नहीं आएगा तो पता जलेगा ओन आपने सामने में बदीचारे पसंद में पसंद घुली परिंश Вас्ट को भी नहीं है सुलाइब से अभी जमानी पत्न स्ल minced बात की मानना सूरू करता हैU माय बाप चलक चोट में चलाएब मतनला कध्राब जाए, भाण में जाए, खाए चाए नाए खाए, उसे कोई मतनम नहीं है, जो पत्नी कहे कि वो ही करेगा अभी के जमाना में कोही कहानी सेम आपका द अर्थ में بھی है, और द अर्थ है किभी कहानी बेंजी के बारे में जो बता रहे हैं ही हुआ histori के बातों को मानता है आरू अपने बारे में अपने प्याल से निकाल दाता है चार पहियों के यारी पर बैठा करके ऑर टाउन में छोड़ाता है वह फी आगे र्वाली सिद पर बैठाता ले जाओ एक प्रावन में छोडने के बाद आर वह बेंजी जो है और वह उसके पीछे मुड करके भी नहीं देखता है जब कुछा नौक पर पहले उसका समान धर लाता है और जब जॉणसन उतर करके उस सहर से जब रहता है निहारता है देखता है तो उसको सिर्थ खाली जन्य भी देखता है उसब्सप्ती पर जोँडिवास कौन यह बेंजी जो था और जिससे जॉंसन को आजीब जैसा महसूस होता है इसलिए इसका नाम रखा गया तो अब आपको हम अस्टेंज यह था आपका थीम फिर उसके बाद में फ्लोरेंस और बेंजी बेंजी वापस लौट आता है कुछ नहीं बोलता और फिर फ्लोरेंस के साथ रहने लगता है जीने लगता है अपना माई बाप को भी निकाल देता है इतना नलायक निकला था यह बेंजी शुरू में देखे इसको दिखाने के लिए कौन-कौन डाप्टर के पास नहीं ले गया था यह जौंसन और इसका मतलम आता है लेकिन फिर विद्वान था अ बैकि जब जिसका यहां हजाता है देखो तुरा तुसका पत्नी और किस रूप में रूप धारान करते हैं आपनी के संसकारिक पत्नी मिलना मुस्खिल हो तो यह समन भी है तो आपको यह summary लिखे हैं बहुत short में लिखे हैं और जतना कि हम आपको बताएं जतना कि हम भूक में है उसको जदी हम पढ़ाएंगे line by line तो आपको एक दो वीडियो लगेगा line by line जतना कि हम theme बोले हैं सारा objective और इससे आएगा जतना हम बोले हैं कि दा अर्थ जो है हाइज बीन डिटन वाइची बेट्स दर्फ जो एची बेट्स के द्वारा लिखा गया ही बाद बॉर्ण और नाइंटीन हंडेड़ फाइव इन इंग लैंड उने सो पाच इसमी में अर्ची बेट्स का दर्विंग लैंड में हुआ अंड डाइड इन नाइंटीन सेवेंटीन नाइंटीन सेवेंटीन इसमी में इसका क्या हो गया में मिट्ती हूँ की बात अभेरी और गुड़ पोएट हिमसेर्फ हुआ भी अपने अपने अच्छा कभी था हम बोले कि कोई भी कभी के बारे में हम बुराई नहीं करते हैं सब कभी अच्छा होता है अंड विएज डिस्क्राइब अर्थ हिंदिस अस्टोरी में अर्थ के बारे में बताया गया है वह करता है जॉंसन हैड दा अर्थ अंड यहाड ऑल्शो अपनाओ टूब हील्ड कार्ट टूलस अंड बॉनी ब्राउन मेयर और काता है अंड इट बाश्टू दैट काता है नो उसके जॉंसन के पास पिलत भी है मत्दद धरती है जमीन है अही अच्छो अपनाओ यह को हल है तूब हील्ड कार्ट दो पहिये की गाड़ यह तूलस अंड यंत्र है और बॉनी ब्राउन मेयर और काता है की बॉनी ब्राउन मेयर है बोडी है अंड इट वाज ट्रू दैट यहाभी सच है जैट देट अर बैन ने उड बेंजी अर उसके पास इसके अलाब ही और है करता है जब अगोक्टर यहाभी बेंजी और काता है जब उसको डॉक्टर से सलाह लेने के लिए जाता है उसका पैरेंट बैंजी का तो वे जो डॉक्तर जराता है और उसको सलाह देता है हम सारा चिथी में बता है आपके सलाह देता है कि इसको कुछ काम करवाईए और काम जब करने के लिए बोलता है तो उसके पास मुर्गियों मुर्गियों के बारे में बोलता है और जॉंसन के पास पहले से 10-12 मुर्गी था आपने लगता है और तुरत बहुत जल्दी क्या हो जाता है रीच हो जाता है कैसे रीच होता है उतना सारा मेहनत करने के बाद एसा नहीं है कि तुरत लिगती है रीच हो गया हो आएसा अकसर होता हर लड़का जैसी साधी हो जाएगा अपना पतनी के नाम से जैसे भी जाएगा और जदियों आपना माँ जदियों काएगी कि चलो मतलब फुगा किया तो नहीं जाएगा आइसे भी है उसका पत्नी के जदियों जो भी उसका रिलेशन परिवार में होगा उस सब मानेगा उसका अस्वैंड नहीं मानेगा तो फिर उसका क्या वाड़ी लग अब बताए कहा चाहिएगा तो वही फिर आपको करना पड़ेगा ऐसा देखें पतनी नख्रे बाज़ी हो काता मैरी टू प्लेरें आप्र दाटी बिगें टू कारल विट में उसके मदर और वाइप में जगड़ा होने लगा था कि कॉल टू इस पैरेंट सीट इन दा कीचन अब आपने पैरेंट से बहां निका दिया था और कहां रहने के लिए बोल दिया था यानि कि जो टाउन था बगल के टाउन था और वहां परी रहने के लिए बोल दिया था रहने के लिए बोला था काता है मतब वेवस्ता कर दिया था उस टाउन में बेंजी हैड मेंड प्रोपर्टी बेंजी पास बहुत सारा संपत्ति हो गया था सो इसलिए ही हैड़ फोर विल्ड कार और उसके पास टेक चार पहियों लगाड़ी भी हो गया था काता ही अलसो हैड मेनी असर्वेंट्स उसके पास बहुत सारा नौकर भी हो गया था आइंड ही वेगें टू लीप इस वाइप आउसके बाद वह अपने पतनी के साथ में र जाऊ थो भील्ड का तो वनी बरों मेर इस तो पूछेगा बेंजी के पतनी क्या नाम था फ्लोरेंस फ्लोरेंस लूज लिप्स यानो उसका फ्रवलाटकी पतनी मिली थी मैं बेंजी पहली बार में कितना एकट जमीन किस्ते वीट मौर से आचा अदो जिस भूमी पर जौंस स्माप्ट लिए थैंग करें हमारी सब्दों को आप बार बार इसको सुनिए आप भी इस बेंजी के जैसा इसका नहीं पर आप भी लागू किज़े मेहनत किज़े आपका भी जीवन बदल जाएगा आपको जो वीडियो अच्छा लगता है ज्यादा ज्यादा आप पढ़ोस अडोस वला के भी पढ़वाईए लोगों को मतलब कि यह दर उधर भी सेंड कर देजिए वह भी पढ़ेगा वह भी सीखेगा औ सब समरी में यतना चीज तो हम सब में लिखते आ रहें पिछला वीडियो में भी देख सकते हैं आसान है बिल्कुल यतना बढ़का वो कहानी को हम इतना सब्सक्राइब समझा थेंकी तो अगले वीडियो में हम मिलेंगे आप हम इतना बिल्कुल यतना बिल्कुल वीडियो कि दो हम मिलेंगे वीडियो पुछ झाल बढ़का यतना चारो आप भी तो हम पूदए सब्सक्राइब।